14 april को बाबा साहब अम्बेडकर का जन्मदिन पूरे देश के बहुजन समाज के लोग और मैं कहूंगा इस देश की आधी आबादी महिला शक्ति को, जिसके मुक्तिदाता बाबा साहब अंबेडकर हैं। अगर इस देश में संविधान ना होता तो इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री ना होती, बहन कुमारी mayawati मुख्यमंत्री ना होती। जितने भी महिलाओं को अधिकार मिले हैं बाबा साहब अंबेडकर की वजह से, संविधान की वजह से मिले हैं। जय भीम साथियों। साथियों, आज आपसे रूबरू इसलिए होना पड़ा क्योंकि रोज की रोज सोशल मीडिया के माध्यम से बहुत सारी एट्रोसिटीज की घटनाएं सामने आ रही हैं और सबसे ज़्यादा शर्मनाक घटना जो कन्नौज में अरविंद कुमार जी जो तहसीलदार थे और एक दलित समाज से वो आते हैं, वो अपना पूरा निष्ठा और ईमानदारी से कर्तव्य निभा रहे थे। वहां के सांसद सुब्रत पाठक जी ने, जो bjp के सांसद हैं, उस तहसीलदार के घर में घुस के अपने गुंडों के साथ मारपीट की और जान से मारने की धमकी दी, जिसकी नामजद एफआईआर भी है, उसके 20-25 लोगों के भी नाम हैं। लेकिन साथियों, ये दुर्भाग्य है इस देश का कि यहाँ पर एक जाति और धर्म की वजह से विशेष लोगों को टारगेट किया जाता है, उनके ऊपर अन्याय किया जाता है और जो दूसरे लोग हैं, जो कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि जाति से ब्राह्मण है, तो ये लोग किस तरह से हमारे लोगों का शोषण करते हैं, अत्याचार करते हैं। और फिर एफआईआर होने के बावजूद जो सिस्टम में बैठे लोग हैं वो कोई भी कार्रवाई इनके ऊपर नहीं करते। मैं धन्यवाद करूंगा बहन कुमारी mayawati जी का, जिन्होंने इस घटना को उजागर किया ट्वीट करके। उसके बाद जो भी थोड़ी बहुत कार्रवाई हुई है उसके बाद ही हुई है। तो मैं इस देश के जो सिस्टम है, भाजपा के सरकार है वहां पर उत्तर प्रदेश में, भाजपा ही केंद्र में सरकार है, और पूरा इस घटना से जो तहसीलदार साहब के साथ घटना की है इन मनुवादी लोगों ने, इससे पूरे समाज में एक रोष है, कर्मचारी वर्ग में रोष है। और ये तो बहुत ही अच्छा समाज है, बहुजन जो समाज है बहुत अच्छा समाज है। नहीं तो जिस तरह का वाक्य इस सांसद ने किया है एक दलित तहसीलदार के साथ, अगर पूरे देश के बहुजन समाज के लोग हड़ताल पे चले गए सरकारी कर्मचारी, या सिर्फ शेड्यूल कास्ट के लोग ही हड़ताल पे चले गए सरकारी कर्मचारी, तो ये सड़कें मर जाएंगे। इस देश के जो ब्राह्मणवादी लोग हैं, मनुवादी लोग हैं, सड़कें मर जाएंगे। इस कोरोना में भी जो सबसे अहम भूमिका है कोरोना वायरस में, इससे जो लड़ने में, वो सबसे ज्यादा सफाई कर्मचारी के, वो भी दलित समाज से आता है। पता नहीं ये किस मानसिकता के लोग हैं, बीमारियों को धर्म से जोड़ देते हैं। मतलब कितने दिन की बात हो चुकी है, जो मरकज का जो घटना थी, वो लोग वहां रेस्क्यू किए गए थे वहां से। आज भी टेलीविजन पे दिखाया जा रहा है उस समाज को जाहिल, गवार, पता नहीं क्या क्या कहा जा रहा। पूरी बीमारी का टोकरा मुस्लिम समाज के ऊपर फोड़ने की तैयारी चल रही है। और इधर पलवल में एक घटना हुई जिस दिन पूरे देश ने को मूर्ख बना करके जिस तरह इन्होंने मोमबत्तियां जलवाई 5 तारीख को, क्योंकि 6 तारीख को bjp का स्थापना दिवस था, इन्होंने पूरे देश को बेवकूफ बना करके मोमबत्तियां जलवाई। और मोदी जी ने अपने वक्तव्य में भी कहा कि पूरे देश ने बड़े हर्षोल्लास से मनाया bjp का स्थापना दिवस। तो ये कैसे लोग हैं, कितना छुप के वार करते हैं। ये इनके पूर्वजों में भी ये सिम्टम्स थे जो इनके अंदर है, चाहे वो रामायण के पात्र हों चाहे महाभारत के पात्र हों, सभी जगह कहीं भी चले जाओ, इनके जो पूर्वज थे उन्होंने भी ऐसी ऐसी नीच हरकतें की है, छुप छुप के हमेशा वार किया है। तो साथियों, ये जो आज घटनाएं, हमें लड़ना कोरोना से चाहिए, और हम लोग लड़ किससे रहे हैं आपस में, तू छोटी जाति का, मैं बड़ी जाति का, तो उस धर्म का, मैं इस धर्म का, तो इन सभी चीजों से ऊपर उठ के ये काम हमें करना चाहिए, कोरोना से लड़ना चाहिए। और ये जो भगत हैं, मोदी के जो भगत हैं, मोदी मीडिया है या जो भी सोशल मीडिया पे इनके बैठे हैं लोग, गलत को सही और सही को गलत करने में लगे हुए हैं, उन लोगों को ये नहीं पता कि अमेरिका के राष्ट्रपति ने मोदी को धमकी दी, सरेआम कहा कि ये दवाइयां हमें भेजो, नहीं तो इसके परिणाम भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। और ये सिर्फ मोदी को धमकी नहीं थी, 135 करोड़ इस देश के, भारत के जो निवासी हैं, नागरिक हैं, उनको धमकी दी थी। क्योंकि मोदी एक व्यक्ति नहीं है, एक देश का प्रधानमंत्री है, एक देश का मुखिया है, एक देश का जो कहते हैं अभिमान प्रधानमंत्री होता है। आज वो भारत सरकार का प्रधानमंत्री है और वो हमारा प्रधानमंत्री है। इस देश के 135 करोड़ जनता का प्रधानमंत्री है और उसको धमकाने का काम किया अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने। और एक भी भगत की आवाज नहीं निकली, एक भी भगत का पता नहीं चला कि कहां से निकल गए, कहां से चले गए, किसी ने भी कोई आवाज नहीं उठाई। ये लोग कहते थे छप्पन इंच का सीना जी, ये कर देंगे जी, वो कर देंगे, फलाना कर देंगे, टिकटा कर। और देखिए इस देश के रक्षा मंत्रालय ने दवाइयां भेजने के लिए भी तैयार हो गया। कमाल के लोग हैं, मतलब समझ में नहीं आता ये लोग कैसे हैं। जब पूरी दुनिया में महामारी फैल रही है, हमारे देश की पॉपुलेशन इतनी है कि शायद यहां दवाइयां कम पड़ जाएं। उस समय अगर कोई सही व्यक्ति हो, संविधान को मानने वाला, इस देश का प्रधानमंत्री हो, तो हम लोग ठोक के जवाब देते हैं उस अमेरिका को कि तेरी जो औकात है ना साले, तू कर ले। हमारे लिए सबसे पहले हमारे देश के नागरिक हैं, 135 करोड़ देशवासी हैं, पहले हम लोग इनका इलाज करेंगे और उसके बाद अगर बचती है तो तुझे देंगे, नहीं तो नहीं देंगे। जिस ज्यादा गरीब देश जो होगा, जिसको जरूरत होगी उसको हम लोग देंगे। मानवता के लिए काम करने की जरूरत है। ये लोग इस दुनिया को अपने बाप की जागीर समझते हैं। चाइना वाले, अमेरिका वाले, ये जो बड़े बड़े कंट्री अपने आप को कहते हैं, बड़ी अर्थव्यवस्था, ये इस दुनिया को अपने बाप की जागीर समझते हैं। इनको ये नहीं पता कि इस देश में नाकाबिल लोगों का राज है। अगर सम्राट अशोक जैसे योद्धा आज इस देश में होते तो अमेरिका की औकात नहीं थी कि वो कुछ बोल बजाता, चू भी कर जाता। तो साथियों, ये तो रही छप्पन इंच के सीने की बात। और जो एट्रोसिटी की बात है, रोहतक में, हरियाणा में, राजस्थान में, पता नहीं कहां कहां से घटनाएं सुनने को मिल रही हैं। और ये हमारा दुर्भाग्य है कि लॉकडाउन है, हम लोग वहां जा भी नहीं सकते, उन लोगों की मदद भी नहीं कर सकते। मैं तो यही कहूंगा, जो भी लोग मुझे सुन रहे हैं, जो भी आपके आसपास कोई घटना होती है तो वहां के आसपास के लोगों को इकट्ठा होना चाहिए और जा करके उन लोगों की मदद करनी चाहिए। साथियों, आज ये जो समय है ये बहुत ही खराब समय है।
आज जो बीमारी पूरी दुनिया में फैली है, उस बीमारी का इलाज किसी के पास नहीं है। उस बीमारी का इलाज अगर किसी के पास है तो वो सोशल डिस्टेंस है, दूरी, उचित दूरी बनाए रखे, अपने घरों में रहें। और उम्मीद है कि जो सरकारें दावे कर रही है, कहीं ना कहीं ये थोड़े बहुत पूरे भी करेंगे, लोगों तक खाना कम से कम पानी तो पहुंचाने का काम करेंगे। और साथियों, रोज की रोज जो ये पीएम केयर्स फंड में इतना सारा पैसा लोग दे रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं, एमएलए, एमपी, सोशल लोग, बिजनेसमैन, सेलिब्रिटी, जो भी लोग दे रहे हैं, कम से कम अब देश के प्रधानमंत्री को या उनका जो भी कार्य देखता है उनको ये सार्वजनिक करना चाहिए कि ये पैसा, इतना पैसा है और इतना पैसा इन लोगों के इस मदद में काम आएगा। क्योंकि अपने देश के लोगों में एक बहुत अच्छी बात है, ये लोग जब भी इकट्ठा कोई भी अपने देश में समस्या होती है तो लोग मिलकर के सामूहिक प्रयास करते हैं। साथियों, बहुत सारे लोग हैं जो मैं देखता हूं सोशल मीडिया के माध्यम से रोज की रोज लोगों के घरों तक खाना पहुंचा रहे हैं। इसमें मैं एक मेरे पुराने मित्र हैं अमन कुमार, पार्षद है उनकी वाइफ, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं उनको लगातार फॉलो करता हूं, देखता हूं, वो हर उस व्यक्ति की मदद कर रहे हैं जहां मदद पहुंचनी चाहिए। तो साथियों, आज जो समय है वो राजनीति और धर्म से ऊपर उठ के काम करने का समय है। और अब दिल्ली में जो लोगों पे आरोप लगाया, जिस समाज पे, निजामुद्दीन मरकज पे, देखिए कमाल की बात आपको देखने बताऊंगा मैं, उसी की पार्टी का जिसका मुख्यमंत्री है लाला जी, उसी की पार्टी का एक विधायक है खुलासे अमानतुल्लाह खान, वो रोज की रोज मुसलमानों के साथ खड़ा रह करके बात करता उनकी कि ये गलत हो रहा है जी, उनको जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, ये गलत किया जा रहा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ उसका मुखिया, उसका मुख्यमंत्री कहता है कि दिल्ली में जो कोरोना फैला है ये तबलीगी जमात के लोगों की वजह से, निजामुद्दीन की मरकज के लोगों की वजह से फैला। कमाल का आदमी है भैया, तो उसकी पार्टी में मत रहे अगर समाज की बात करनी है, और समाज की बात करनी है तो उसको कहना जा करके लाला जी को कि भाई आप गलत कर रहे हो। तो एक तरफ तो आप गुलामी कर रहे हो ऐसी मनवादी पार्टियों की, और दूसरी तरफ आप मुसलमानों का पक्ष लेने की बात करते हो। अरे यही वो arvind kejriwal है जिसने कहा था कि मैं हर महीने सुंदरकांड का पाठ, पाठ करवाऊंगा। अब कहां चला गया भाई तेरा सुंदरकांड? और सबसे बड़ी जो घटना मैं बताता हूं आप लोगों को, जिसका बहुत बड़ा बड़ा पूरी दुनिया में प्रचार किया इन लोगों ने, पैसे दे दा करके अखबारों में छुपवाना, मोहल्ला क्लिनिक। कोई एक आदमी बता दे, आज मैं चैलेंज करता हूं, कोई एक आदमी बता दे पूरी दिल्ली में किसी मोहल्ला क्लिनिक में क्या कोरोना की जांच चल रही है?
किस लिए बनाए थे लाला जी? सिर्फ घोटाले करने के लिए बनाए थे। अगर सरकार बदल गई ना तो ये सत्येंद्र जैन जैसे लोग, मनीष सिसोदिया जैसे लोग और ये arvind kejriwal जैसे लोग, ये लोग जेल में जाएंगे, मैं गारंटी देता हूं। क्योंकि इन लोगों ने जितना भ्रष्टाचार शिक्षा व्यवस्था में किया है और जितना भ्रष्टाचार इन्होंने स्वास्थ्य में किया है, शायद इस देश के इतिहास में किसी सरकार ने किया होगा। साथियों, अभी स्कूल बनने में देख रहा हूं बहुत सारे, लेकिन उनमें मटेरियल थर्ड क्लास का यूज हो रहा है। ये तो लॉकडाउन है, अभी हम लोग इनकी रिपोर्ट नहीं कर सकते। जैसे लॉकडाउन शुरू होगा, खत्म होगा, इन लोगों को बताएंगे कि काम कैसे होता है। मिड डे मील जो देते हैं ये लोग, जो आजकल इन्होंने गरीबों के लिए खोल रखा है, मतलब इतना गंदा खाना दे रहे हैं कि आप लोग खा नहीं सकते हो। और जब अगर सरकार खाना दे रही तो लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। लोग बेचारे धक्के खाने, हजारों लोग सड़क पर रोज होते हैं, खाना बांटने वाले और खाना लेने वाले। तो सरकार क्या कर रही है? सरकारें बिल्कुल फेल है, चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्यों की सरकार हो। हाँ, कुछ लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अगर मैं इस देश में सबसे अच्छा मुख्यमंत्री किसी को कहता हूं तो वो Hementsouren जी है, झारखंड के शिबू सोरेन जी के लड़के। वो व्यक्ति इतना अच्छा काम करते हैं कि आप सोच नहीं सकते। अपने क्षेत्र के लोगों को जहां भी फंसे हुए हैं उनको रेस्क्यू करवाया उस आदमी ने, उन तक मदद पहुंचाई। और एक दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, रातों रात दिल्ली के मजदूर बॉर्डर पर ले जाकर खड़े कर दिए। इस अब सोशल फ्रंट है, गाली देने का मन करता है इसको, लाला जी को। इसने बर्बाद कर दिया दिल्ली को। और दिल्ली का जो वाल्मीकि जाति का समाज है, जो वाल्मीकि जाति है, सफाई पेशे में जो लोग हैं बेचारे, उनको इक्विपमेंट्स नहीं दिए जा रहे हैं। ना उनके पास मास्क है, ना ग्लव्स है, किसी भी तरह का कोई सेफ्टी इक्विपमेंट्स नहीं है। और ये लोग बात करते हैं सरकार चलाने की। इनको सरकार तो क्या, इनको परिवार नहीं चला सकते ये लोग अपना। तो साथियों, बहुत सारी एट्रोसिटी, ये उल्टी सीधी खबरें आ रही है। आप लोग फिर भी संयम बनाए रखें, क्योंकि जो बीमारी है ये जाति और धर्म देख के नहीं आती। इस जाति ने सारी दुनिया को अछूत बता दिया कि अछूत क्या होता है, किसी को ना छूना क्या होता है। जो हजारों वर्षों की गुलामी हम लोग बर्दाश्त करते हैं, हमारे पुरखे बर्दाश्त करते हैं, आज इनको 21 दिन भारी पड़ गया इस गुलामी में रहने का। अरे हमारे लोगों को दिन में घरों से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था, और बाहर भी उस समय निकलने दिया जाता था जब बिल्कुल सूर्य की रोशनी सिर पे होती थी, ताकि हमारी छौड़ी भी ना बढ़ सके इस देश में। हमारे पीछे झाड़ू बांध दी जाती थी, हमारे गले में अंडी बांध दी जाती थी। इस व्यवस्था में हम लोग जिंदा रहे, हमने लड़ा इस व्यवस्था में। और मैं पूरे देश के बहुजन समाज के लोगों से हाथ जोड़ के एक और अपील करता हूं, कल इस दुनिया के बहुत बड़े महान समाज सुधारक महात्मा ज्योतिबा फूले की जन्मदिन है। जन्मदिन महात्मा ज्योतिबा फूले का जन्मदिन है, जो बाबा साहब अंबेडकर उनको अपना गुरु मानते थे। कल बहुजन समाज के लोगों को रात को 9 बजे सब लोगों ने अपने अपने घरों में महात्मा ज्योतिबा फूले के फोटो के आगे अपनी श्रद्धांजलि, श्रद्धा सुमन अर्पित करने और उस महान पुरुष को याद करना है, जिस महान पुरुष ने और मां सावित्रीबाई फूले ने इस देश में एजुकेशन व्यवस्था शुरू की, महिलाओं का पढ़ने का रास्ता खोला। अपनी बावड़ी में, फुल्ले बावड़ी में देख के आया था महाराष्ट्र में, वहां सर्व जाति के लिए कुआं खोदा, उन लोगों के लिए पानी की व्यवस्था की। उस महान समाज सुधारक का कल जन्मदिन है। हम सबको, जितने ही बहुजन समाज के जागरूक लोग हैं और जो नहीं जानते, अपने अपनी सोशल मीडिया पर डालो आप लोग कि कल ज्योतिबा फूले, महात्मा ज्योतिबा फूले का जन्मदिन है और सब लोग अपने घर में मनाएंगे। उसके बाद दो दिन बाद चौदह तारीख को बाबा साहब अंबेडकर का जन्मदिन है। बाबा साहब अंबेडकर इस दुनिया के लिए सिंबल ऑफ नॉलेज, आइकन है यूनिवर्स के लिए। और ये इस देश में जो मूर्ख समाज के लोग हैं, जो मनवादी समाज के लोग हैं, जो काबिलियत को अनभिज्ञ बना करके, अनदेखा करके नाकाबिल लोगों को इन लोगों ने योद्धा बनाने की कोशिश की है, उनके मुंह पे करारा तमाचा मारना आप लोगों ने। 14 अप्रैल को बाबा साहब अंबेडकर का जन्मदिन पूरे देश के बहुजन समाज के लोग और मैं कहूंगा इस देश की आधी आबादी महिला शक्ति को, जिसके मुक्तिदाता बाबा साहब अंबेडकर हैं। अगर इस देश में संविधान ना होता तो inderaGandhi प्रधानमंत्री ना होती, बहन कुमारी mayawati मुख्यमंत्री ना होती। जितने भी महिलाओं को अधिकार मिले हैं बाबा साहब अंबेडकर की वजह से, संविधान की वजह से मिले हैं। तो 14 अप्रैल जो है सबसे बड़ा दिन है, साल का सबसे बड़ा दिन, इस दुनिया के सबसे महान नायक का जन्मदिन है बाबा साहब अंबेडकर का। अगर बाबा साहब अंबेडकर ना होते तो आज हमारी औकात ना होती इस तरह से फेसबुकों से लाइव होने की, बड़े-बड़े फोन रखने की, अच्छे-अच्छे घरों में रहने की, अच्छी-अच्छी की पोशाकें पहनने की, अच्छा-अच्छा खाना खाने की, बिसलरी का पानी पीने की। अरे हमें तो पानी पीने के लिए भी लड़ना पड़ा हमारे बाबा साहब अंबेडकर को इसी देश में। तो उस महान नायक का जन्मदिन ऐसा मनाना है कि हर घर में मोमबत्तियां जले, पता चल जाए इन मनुवादियों को, ब्राह्मणवादियों को कि बहुजन समाज में चेतना आ चुकी है और अंबेडकरवाद घर घर तक फैल चुका है। तो बहुत ही धूमधाम से कल महात्मा ज्योतिबा फूले का जन्मदिन मनाए, फिर 14 तारीख को बाबा साहब अंबेडकर का मनाए, और ये लॉकडाउन खत्म होने के बाद सब अपने अपने यहाँ पर बाबा साहब अंबेडकर का जन्मदिन गैदरिंग करके हम लोग मनाएंगे। आप लोगों ने ये पोस्ट ज्यादा से ज्यादा शेयर करनी ताकि इस लोगों को संदेश मिल सके। हम लोगों ने पहले भी कहा था पिछले वायरल में कि 14 अप्रैल को और 11 तारीख को महात्मा ज्योतिबा फूले और बाबा साहब का जन्मदिन बड़े स्केल पे मनाएंगे। जय भीम, नमो बुद्धाय साथियों।